Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज का हमारा maths का क्वेश्चन इस प्रकार से है। एक ट्रेन 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है और कुछ समय के लिए 10 जंक्शनों पर रुकती है। यह ट्रेन 1500 किलोमीटर की दूरी को कुल 30 घंटों में तय करती है। यदि ट्रेन सभी जंक्शनों पर एक समान समय के लिए रुकती है तो ट्रेन जंक्शन पर कितनी देर रुकती है या कितने समय के लिए रुकती है, ये हमको ज्ञात करना है। इस क्वेश्चन के लिए जो ऑप्शन है वह इस प्रकार से है। ऑप्शन ए है 20 मिनट, ऑप्शन बी है 30 मिनट, ऑप्शन सी है 40 मिनट और ऑप्शन डी है 50 मिनट। तो चलिए बिना देर किए इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है उसको सीखते और समझते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन में जो भी चीज़ें दी हुई है उसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। दिया है ट्रेन की चाल बराबर, ट्रेन की चाल कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, तो ट्रेन की चाल बराबर दिया हुआ है 60 किलोमीटर प्रति घंटा या पर आवर। क्लियर। वहीं तय की जाने वाली दूरी की अगर बात करें तो यहाँ पे दूरी बराबर दिया हुआ है 1500 किलोमीटर। ठीक है, 1500 किलोमीटर। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों की सहायता से यानी कि चाल और दूरी की सहायता से 1500 किलोमीटर की दूरी को तय करने में लगने वाले समय को ज्ञात करेंगे कि ट्रेन को वास्तव में जब वह 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है तो 1500 किलोमीटर की दूरी को तय करने में कितना समय उसको लगता है, ये हम पहले निकाल लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ समय हमको निकालना है कि 1500 किलोमीटर की दूरी तय करने में ट्रेन को कितना समय लगेगा। ठीक है, तो समय, तो यहाँ पे आगे क्या करेंगे हम लोग, समय का सूत्र क्या होता है, तो समय का सूत्र होता है, समय निकालने का समय बराबर क्या होता है, तो ये होता है दूरी बटे में चाल। ठीक है, इस सूत्र में हम वैल्यूज़ को पुट करके मान को रख के समय निकाल लेते हैं कि 1500 किलोमीटर की दूरी तय करने में ट्रेन को एक्चुअल कितना टाइम लगेगा। चलिए हम वैल्यूज़ को पुट कर देते हैं। दूरी कितना दिया हुआ है, तो दूरी दिया हुआ है हमारा 1500 किलोमीटर। वहीं चाल की बात करें तो चाल दिया हुआ है हमारा 60 किलोमीटर प्रति घंटा। इसको आगे जब सॉल्व करेंगे तो इस शून्य से ऊपर का एक शून्य कट जाएगा और 6 से जब हम 150 को भाग देंगे तो यह कितनी बार में चला जाएगा, तो ये चला जाएगा हमारा छः दूनी बारह, ठीक है, और छः पंचे तीस, पच्चीस बार में चला जाएगा। तो समय हमारा निकल कर क्या आ रहा है, तो समय बराबर हमारा आ रहा है 25 घंटा। ठीक है, यानी कि ट्रेन को 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने पर 1500 किलोमीटर की जो दूरी है उसको तय करने में कुल कितना समय लगेगा, तो 25 घंटा समय लगेगा। ठीक है, कितना समय, 25 घंटे का समय लगेगा। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन में दिया क्या हुआ है, क्वेश्चन में ट्रेन को लगा समय दिया हुआ है 30 घंटे। ठीक है, यानी कि ट्रेन कितना समय ले रहा है 1500 किलोमीटर की दूरी को तय करने में, तो 30 घंटे ले रहा है। ठीक है, अब आगे क्या करेंगे, आगे हम इस 30 घंटे से इस 25 घंटे को माइनस करेंगे या घटा देंगे, जिससे कि हमें एक्स्ट्रा समय ज्ञात हो जाएगा। ठीक है, कि ट्रेन को 1500 किलोमीटर की दूरी तय करने में जो एक्स्ट्रा समय लग रहा है या जो अधिक समय लग रहा है वो कितना समय लग रहा है या कितना घंटा लग रहा है वो निकल जाएगा। तो चलिए घटा देते हैं। तो यहाँ पे जब हम 30 घंटे से 25 घंटे को घटाएंगे तो वैल्यू क्या आएगी, तो वैल्यू आएगा हमारा 5 घंटे। ठीक है, मतलब ट्रेन को जो अतिरिक्त समय लग रहा है, जो एक्स्ट्रा समय लग रहा है वो कितना लग रहा है, तो वो 5 घंटे का लग रहा है। क्लियर है? ओके, आगे चलते हैं। तो हमने निकाला ट्रेन को लगने वाला अतिरिक्त समय। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ट्रेन को लगने वाला अतिरिक्त समय, अतिरिक्त समय बराबर कितना निकाला हमने, तो हमने निकाला है 5 घंटे या 5 घंटे। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। अब आगे क्या करेंगे, अब हमें प्रत्येक जंक्शन पर रुकने का समय निकालना है कि एक जंक्शन पर ट्रेन जो है वह कितना समय के लिए रुक रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन में जंक्शनों की संख्या कितनी दी हुई है, तो जंक्शन बराबर दिया हुआ है हमारा 10। ठीक है, अब प्रत्येक जंक्शन पर रुकने का समय निकालने के लिए हम क्या करेंगे, अतिरिक्त समय को जंक्शन से भाग दे देंगे। ठीक है, जो जंक्शन, जंक्शन की संख्या है उससे हम क्या करेंगे, जो अतिरिक्त समय हमने निकाला है उसको भाग दे देंगे। ठीक है, आगे लिख देता हूँ मैं, प्रत्येक जंक्शन पर, प्रत्येक जंक्शन पर रुकने का समय, रुकने का समय बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा अतिरिक्त समय बटे में क्या, बटे में है आ जाएगा हमारा जंक्शन की संख्या, जंक्शन की संख्या। ठीक है, तो अतिरिक्त समय कितना लग रहा है ट्रेन को, तो अतिरिक्त समय लग रहा है 5 और जंक्शन की संख्या कितनी है 10। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो 5 से जब 10 को भाग देंगे तो ये दो बार में चला जाएगा, पाँच एकम पाँच और पाँच दूनी दस। इस तरह से समय कितना निकल कर आएगा, तो ये निकल कर आएगा 1/2 घंटा। ठीक है, मतलब ट्रेन को एक जंक्शन पर रुकने के लिए कितना समय लग रहा है, तो उसको 1/2 घंटे का समय लग रहा है। ठीक है, लेकिन हमको आंसर जो है घंटे में नहीं निकालना है, क्योंकि क्वेश्चन में जो ऑप्शंस दिया हुआ है वो मिनट में दिया हुआ है। तो इस समय को मिनट में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, इस 1/2 घंटे को 60 से गुना कर देंगे। चलिए कर देते हैं। ट्रेन जो है एक जंक्शन पर कितने समय के लिए रुक रहा है, तो ये रुक रहा है 1/2 घंटे के लिए।
ठीक है, तो मिनट में बदलने के लिए हम क्या करेंगे बोले तो एक बटे दो को हम साठ से गुना कर देंगे तो यह मिनट में चेंज हो जाएगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो एक गुना साठ जब करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा साठ बटे में दो। ठीक है, आगे जब इसको सॉल्व करेंगे दो से भाग देंगे साठ को तो दो एक कम दो और दो तिया छः और दो शून्य में शून्य। ठीक है, इस तरह से हमारा आंसर क्या आएगा, तीस मिनट। ठीक है, यानी कि उस ट्रेन को एक जंक्शन पर रुकने के लिए जो समय लगेगा वो कितना लगेगा, तो वो तीस मिनट लगेगा। यही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो चलिए ऑप्शंस को देखते हैं कि कौन से ऑप्शन में जब हम ऑप्शंस की तरफ आते हैं तो ऑप्शन नंबर बी में तीस मिनट दिया हुआ है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है, ट्रेन जो है एक जंक्शन में कितने मिनट के लिए रुकेगी या कितने समय के लिए रुकेगा, तो वह तीस मिनट के लिए रुकेगा। ठीक है, आशा करता हूँ आप लोग को इस प्रकार का क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाता है वो अच्छे से समझ में आया होगा। इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।